गाइस एनिमेशन तो आपने देखी होगी बट गाइस क्या आपको पता है कि ये एनिमेशन बनती कैसे होगी? तो इस वीडियो को एंड तक देखते जाओ, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे न्यू एप्लीकेशंस बताऊंगा जो कि किसी ने भी आपको नहीं बताए होंगे, जिससे आप एक तगड़ी एनिमेशन वीडियो बना सकते हो। एंड जो हमारी लास्ट वाली एप्लीकेशन होगी उससे आप लिटरली एक माइनक्राफ्ट 3D animation भी बना सकोगे। बट अभी बात करते हैं application number one Pose Max. इस एप्लीकेशन से आप एक 3D animation बना सकते हो। सो यहाँ पे मैं सिंपली यहाँ पे कैरेक्टर्स पे जाऊंगा एंड आपको मिल जाएंगे बहुत सारे कैरेक्टर, आपको जो भी कैरेक्टर चाहिए आप चूज कर सकते हो। एंड ये कैरेक्टर हमारा एक गेम का कैरेक्टर है जो कि बहुत पॉपुलर है। एंड यहाँ पर इसकी एनिमेशन कैसे करनी है मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपली आपको बैक आ जाना है एंड यहाँ पे आपको पोज पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर आप जो है अपनी मर्जी से इसको पोज दे सकते हो। बट गाइस ये होगा हमारा एक सिंपल सा पोज होगा लाइक फोटो के लिए। साथ ही साथ आपको यहाँ पे बहुत से प्रीसेट्स भी मिल जाएंगे जिससे आप और भी ज्यादा पोज वगैरह डाल सकते हो। एंड अब बात करते हैं इससे 3D animation कैसे बनती है वीडियो वाली। तो उसके लिए आपको सिंपली एनिमेशन के बटन पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको बहुत सारे एनिमेशन प्रीसेट्स मिल जाएंगे। आपको जो भी एनिमेशन ऐड करना है वो आप सिंपली यहाँ से सिलेक्ट करके ऐड कर सकते हो। एंड सेटिंग पे क्लिक करो एंड ग्रीन कलर को क्लिक कर दो। सो जस्ट आपको इतना करना है एंड यहाँ पर आपको सिंपली पोज ले लेना है, यानी आपका कैरेक्टर को एनिमेशन दे देना है कि किस तरीके एनिमेशन करे। एंड गाइस देख सकते हो कुछ इस तरह का स्क्रीन बन जाएगा। आपको सिंपली स्क्रीन रिकॉर्डर स्टार्ट करना है एंड इसको रिकॉर्ड कर लेना है। रिकॉर्ड करने के बाद आपको आ जाना है काइन मास्टर पे एंड जो भी आपने रिकॉर्ड करा उसको आपको ले लेना है और एक अच्छा सा बैकग्राउंड ले लेना है। जैसे मैंने गार्डन की इमेज ली है, ठीक है, आप चाहो तो और भी इमेज लगा सकते हो। एंड आपने जो भी कैरेक्टर रिकॉर्ड करा था उसको सिंपली अपनी टाइमलाइन में ऐड कर लेना है एंड जो फालतू चीजें उनको आपको क्रॉप कर लेना है। और यहाँ पे नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको क्रोमा की का ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली उस पर क्लिक करके इसको क्रोमा की कर देना है एंड इसका कलर रिमूव कर देना है। उसके बाद आपको एक ब्लर ले लेना है, तो यहाँ पे मैंने ले लिया है। इसको सिंपली आपको पूरी स्क्रीन पे डाल लेना है एंड हमारे कैरेक्टर को फ्रंट पे ले आना है। एंड देखो गाइस कुछ इस तरीके से हमारा ब्लर भी आ गया, तो हमारा जो कैरेक्टर है बहुत ही ज्यादा मतलब सिनेमैटिक लग रहा है, हमारे एनीमे सिनेमैटिक लग रहा है, ठीक है। एंड इसी तरह आपको और भी क्लिप्स बना लेनी है एंड पूरी मूवी क्रिएट कर सकते हो अगर आप चाहो तो, ठीक है गाइस। कुछ इस तरह से आप 3D animation movie बना सकते हो। एंड ये ऐप आपको कैसी लगी मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना। सो अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट ऐप की तरफ। सो नेक्स्ट ऐप है हमारा Struckd 3D, जो कि एक गेम मेकिंग ऐप है जिससे आप गेम क्रिएट कर सकते हो। बट यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट है, यहाँ पर हम गेम तो क्रिएट करेंगे बट उसकी एनिमेशन बनाएंगे। तो आपको सबसे पहले जिस तरीके का एनिमे बनाना है उस तरीके की आपको यहाँ पर एनवायरनमेंट रख देनी है। लाइक मेरे को एक हॉरर गेम बनाना है तो मैं यहाँ पर हॉरर एनवायरनमेंट रख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे एसेट्स मिल जाएंगे हॉरर के, जिसमें आप हॉरर चीजें ऐड कर सकते हो। एंड इसकी फुल वीडियो की लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगी। अगर आप इसका फुल डिटेल देखना चाहते हो तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो जरूर देख लेना। एंड फटाफट से मैं क्रिएट करता हूँ एक, एक हॉरर एनवायरनमेंट। तो हमारा बेसिक गेम तो रेडी हो चुका है। अब आपको सिंपली प्ले पे क्लिक कर देना है एंड आपको अपना स्क्रीन रिकॉर्डर स्टार्ट करके अपना गेम खेलना लगना है। जैसे भी आपको एनिमेशन बनानी, जैसा आपका स्टोरी है उस तरीके से आपको इस गेम को प्ले करना है। एंड जो रिकॉर्डिंग है उसको रिकॉर्ड करने के बाद आपको सिंपली आ जाना है काइन मास्टर पे। काइन मास्टर पे आने के बाद सिंपली इसको यहाँ पर पेन एंड जूम पे क्लिक करके जूम कर देना है थोड़ा सा। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि जो बटन्स वगैरह आ रहे हैं वो सब हाइड हो जाए, बाकी सब ठीक है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर मैंने सारे बटन्स को हाइड कर दिया है। एंड यहाँ पर आप कर सकते हो अपनी वॉइस ओवरिंग, तो यहाँ पर आप अपने आवाज़ डाल दो, कहानी में जिस तरीके का सीन हो रहा है आप उसमें डबिंग कर सकते हो। एंड आप sound effects and background music डाल के तगड़ा एनिमेशन बना सकते हो। सो कुछ इस तरीके से आप बना सकते हो लाइक this, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके का एनिमेशन आप बना सकते हो इस ऐप से। सो यहाँ पर आपको ये एनिमेशन ऐप कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। सो अब बढ़ते हैं इसकी नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ। सो गाइस नेक्स्ट एप्लीकेशन है हमारी डॉल ट्यून एंड इससे आप बना सकते हो बहुत ही इजीली एनिमेशन। सो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका कैरेक्टर चूज कर लेना है एंड यहाँ पर कैरेक्टर का हेयर, आई, नोज और उसकी लिप वगैरह चूज कर लेनी है एंड इसके कपड़े चूज कर लेना है, जो भी आप कपड़ा इसको पहनाने वाले हो एंड कपड़ों का कलर कैसा होगा हर एक आपको सेटिंग कर लेनी है। एंड जो इसका बैकग्राउंड है उसका कलर भी आप देख सकते हो ब्लू है, अगर आप ग्रीन रखना चाहो तो ग्रीन भी रख सकते हो। इसको हम क्रोमा की करके हटा देंगे। ठीक है, तो आपको सिंपली यहाँ पर कैरेक्टर को डिजाइन कर देना है, जो कि मैं कर देता हूँ। एंड कैरेक्टर डिजाइन होने के बाद यहाँ पर आपको कैरेक्टर को एनिमेट करना है। तो एनिमेट करने के लिए आपको सिंपली लिप्स पे जाके लिप्स को टैप करते रहना है स्पीड में एंड इस क्लिप को मैं रिकॉर्ड कर लूँगा अपने स्क्रीन रिकॉर्डर से एंड फिर आ जाऊँगा काइन मास्टर पे एंड इसको करूँगा एडिट। आपको सिंपली काइन मास्टर पे आके एक बैकग्राउंड ले लेना है एंड जो बैकग्राउंड है उसको आप एडजस्ट कर सकते हो उसकी साइज वगैरह लाइक दिस. एंड आपने जो भी क्लिप रिकॉर्ड करी थी इसको सिंपली आपको अपने टाइमलाइन में इंपोर्ट कर लेना है लाइक दिस. एंड जो बाकी के पार्ट्स है उसको कर देना है हमें क्रॉप, तो सिंपली क्रॉप पे जाके इसको क्रॉप कर लेंगे, एकदम हटा देंगे, रिमूव कर देंगे। एंड बाकी जो ब्लू स्क्रीन है उसको हम कर लेंगे क्रोमा की, तो सिंपली यहाँ पे क्रोमा की पे जाके इसको एनेबल कर देना है एंड बूम हमारा बैकग्राउंड गायब। एंड इसको एडजस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली इसमें इफेक्ट डाल लेना है ग्लिच वाला, तो सिंपली ग्लिच का एक इफेक्ट ले लेंगे एंड यहाँ पर इसको पूरे स्क्रीन पे बड़ा कर देंगे एंड सिंपली इसका जो ओपेसिटी है उसको कम कर देंगे एंड स्ट्रेंथ इसकी वन रख देंगे एंड आपको कुछ इस तरीके का एनिमेशन दिख जाएगा। यानी गाइस आपका जो कैरेक्टर है उसमें एक छोटी सी जान आ जाएगी। एंड यहाँ पर आप ब्लर भी ऐड कर सकते हो ताकि एक सिनेमैटिक लुक आए। सो यहाँ पर आप सिंपली ब्लर को ले लो एंड फुल स्क्रीन पे कर दो जिस तरह हमने पहले करा था एंड इसको बैक कर दो हमारे कैरेक्टर के, तो ये हमारे कैरेक्टर के पीछे चला जाएगा एंड हमारा एनिमे इस तरह सिनेमैटिक लगेगा। एंड गाइस देख सकते हो कुछ इस तरीके का एनिमेशन यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। सो ये ऐप कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। सो गाइस अगली जो एप्लीकेशन है वो है हमारी माइनक्राफ्ट। तो उससे एनिमेशन बनाने के लिए आपको सेटिंग में आ जाना है एंड सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है एंड यहाँ पर आपको मिलेगा वीडियो। वीडियो पे जाने के बाद यहाँ पर आपको हाइड हैंड और हाइड एच यू डी को ऑन कर लेना है, जिससे क्या होगा आपकी इन्वेंट्री और एच यू डी बटन्स वगैरह गायब हो जाएंगे एंड आपका हैंड भी गायब हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली एक वर्ल्ड क्रिएट कर लेनी है, और वो क्रिएटिव वर्ल्ड होनी चाहिए एंड आपको अपने फ्रेंड को भी अपनी वर्ल्ड में ऐड कर लेना है। ठीक है गाइस, एंड देख सकते हो कुछ इस तरीके की वर्ल्ड आपको दिखेगी, आपको एकदम सिनेमैटिक सा फील आएगा। ठीक है गाइस, यहाँ पर देखो मैं गेम खेल रहा हूँ बट ऐसा लग रहा है कि ये कोई कार्टून चल रहा है। एंड यहाँ पर मेरा फ्रेंड भी मेरे पास आ चुका है। तो सिंपली जैसा जैसा आपको एनिमेशन क्रिएट कर लेना है वैसा आपको अपने फ्रेंड को बताना है एंड आपका फ्रेंड उसी तरह करेगा मूव एंड आपका एनिमेशन क्रिएट हो जाएगा। लाइक this मैंने यहाँ पर मैंने अपने फ्रेंड को बोला है कि यार तू पेड़ को चॉप कर, तो सिंपली मैं यहाँ पर अपना कैमरा लेके बैठ गया हूँ। लाइक ये मेरा कैमरा है एंड इसी से मेरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी हो रही है, यानी गाइस मैं अपने मोबाइल से स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके के हमारा एनिमेशन क्रिएट हो गया है। एंड आप चाहो तो इसमें और भी चीज़ें ऐड कर सकते हो, यानी गाइस मैं आपको और भी चीज़ें एनिमेशन बना के दिखाता हूँ। एंड इस ट्रिक से आप कुछ इस तरीके के एनिमेशन भी बना सकते हो। लाइक बहुत से यूट्यूबर्स बनाते हैं जो कि यहाँ पर ये होता है कि वो बंदा कोई फॉर्म वगैरह बना रहा होता है एंड उसकी रिकॉर्डिंग कुछ इस तरीके से हो रही होती है। तो इसके लिए आपको दो प्लेयर की जरूरत पड़ेगी जिससे आप कुछ इस तरीके के एनिमेशन क्रिएट कर सकते हो, लाइक आप देख सकते हो। सो गाइस इससे तो आप बना सकते हो खाली माइनक्राफ्ट की छोटी मोटी एनिमेशन, बट गाइस अगर आपको कुछ इस तरीके के एनिमेशन बनानी है तो इस वीडियो पर क्लिक करके वीडियो को देख लो। एंड अगर आपको और भी एनिमेशन के ऐप चाहिए तो इस वीडियो पर क्लिक करके जरूर देख लेना। एंड वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। एंड गाइस मैं मिलूंगा इसी का नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.